संसेट के विशेश सत्र में गेम चेंजर बिल लेकर आने वाली है सरकार कहा जा रहा है कि ये गेम चेंजर होगा पूरी तरह से भारतिय राजनीती के प्रदर्शे को भी बदल देगा लेकिन साथ ही राजनितिक जमीन पर किस तरह से राजनीती की जाती है उसे भी बदलेगा आरक्षन का बिल कल पेश हो सकता है ये बड़ी जानकारी मिल रही है ये बिल कल पेश हो सकता है कल काबिनेट ने महिला आरक्षन बिल को मंजूरी दी थी संसद और विधान सभा में महिलाओं को अब मिलेगा 33 प्रतिशत आरक्षन देखे किस तरह से महिला आरक्षन बिल को लेकर अलग-अलग जानकारियां सामने आ रही है आपको ये भी बता दें कि किस तरह से इसके अलावा दो और विकल्प हैं TV9 भारतवर्ष के पास exclusive जानकारी है सिर्फ एक विकल्प नहीं कई विकल्पों पर विचार किया गया है और कई तरह से आरक्षन महिलाओं को दिया जा सकता है तो जो बड़ी जानकारी और exclusive जानकारी TV9 भारतवर्ष के पास है वो आपको बता दें सांसदों की संख्या बढ़ाने का भी एलान कर सकती है सरकार सूत्रों के हवाले से ये जानकारी मिल रही है और संसद में सीटों की संख्या भी बढ़ा सकती है सरकार तो कई विकल्प हैं कौन सा विकल्प चुरा जाएगा किस तरह के और किस प्रारूप में सामने आएगा वो देखना दिल्चस्प होगा लेकिन देखे हम आपको ये भी बता दें कि अभी तो समर्थन दिखाई दे रहा है चारों तरफ से लेकिन इसके पहले तब जब कि ये बिल सामने रखा गया था तब किस तरह का समर्थन था और कौन इसके विरोध में खड़ा था वो तस्वीर भी आज जाननी और देखनी बहुत जरूरी है क्योंकि किस तरह से देखिए 33 प्रतिशत आरक्षन की बात की जा रही है लेकिन बताएए जा रहा है कि करीब 27 साल से क्योंकि ये लंबित है उसके बाद आखिरकार अब वो ख्षन आया है तब जब कि महिलाओं को ये आरक्षन मिलने का रास्ता साफ होता हुआ दिखाई दे रहा है चोतरफा समर्थन भी मिल रहा है हमारे साथ महमान भी याँ बने हुए हैं से बात करेंगे इस पर पुराने बिल से अलग होगा ये जानकारी मिल रही है लेकिन किस तरह से अलग होगा और ये जुक्षन है इतिहास में इसे किस तरह से याद रखा जाएगा हमारे साथ शिवम त्यागी मौजूद है और वेकल्पों के बारे में अभी तस्वीर पूरी तरह से साफ नहीं है स्वागत कर रहे हैं आप भी जी बिलकुल बिलकुल स्वागत करने की तो बात है क्योंकि ये तो वो इतिहासिक बिल होगा जिसमें कि पिछले बार 10 तारिक को 2010 में स्रीमती सोनिया गांधी के द्वारा जो एक दिल संकल्प था जो लोगों को पब्लिक में उन्होंने बोला था कि वुमें रिजर्विशन बील होना चाहिए महिलाओं को आरक्षान मिलना चाहिए पार्लामेंट में और उनकी भागिदारी होनी चाहिए उसी क्रम में जब राज सभा में ये पास किया गया था UPS सरकार के में मनमहन सिंग की सरकार थी तो उस समय ही एक बहुत हरसो उलास का समय था लेकिन चुकि हम लोग सभा में हमारा बहुमत नहीं था तो जिसे कारण हम पास नहीं करा पाये थे लोग सभा से लेकिन अब जब ये सरकार आगे बढ़ा रही है इसको तो इसमें बिल्कुल स्वागत करने की बात है खुस होने की बात है और इस बिल्कुल हम लोग स्वागत करेंगे तो वही तो कहते हैं ना वही तो कहते हैं सरकार को यही कहते हैं कि मान ये प्रधान मंत्री जी आप प्लीज विपक्च की बातों को समझें सुनें और उसको आगे बढ़ाने का काम करें तो देश का स्वरूप कुछ और होगा जो आज पुराने पार्लामेंट से आप नए पार्लामेंट में जा रहे हैं तो आज जरूर एक नया स्वरूप हो हमारी बातों को मान रहे हैं सोने गांधी जी ने जिस बात को आगे रखा था उसको आगे बढ़ाया है और इसलिए स्विकार कर रहे हैं और स्वागत कर रहे हैं इसका शिवब तो क्रेडिट लेने के लिए भी अब ये एक राजनीती शुरू होगी कि दरसल कौन इसे पहले लाया किसने पहले इसके बारे में विचार किया तेकि सुमेरा जी हर किसी की टीम होती और मुझे लगता है आपकी भी एक टीम होगी जिसमें अकसर कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जिनके पास जब भी आप कुछ काम लेके जाओ कि मैं तो बस करने ही वाला था इसको जब भी इस देश में महिलाओं के हर डेपार्टमेंट में कितना रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए उसको लेकर बात हुई थी 1975 से आज 2023 आगे 48 साल में इनको ये सुद नहीं आई कि इसको बिलको पास करा लिया जाए उसके बाद राजीव जी ने प्रयाज किया वो विधान सभाओं में पास नहीं करा पाए उसके बाद फिर 1996 में देवगोडा जी आए फिर उस पर जो है शरद यादव जी ने बड़ा इन्फरमिशन नहीं है लेकिन अगर आज बात चल रहे हमने कहा था तो इसलिए कर दिया अरे भाई 48 साल हो गए हैं आपको कितना कहा था कहा था करेंगे अगर करना होता कर पार्टे तो कर देते और उस समय दस सकिन और लूँगा उस समय गुजरात के मुख्यमंत्री रहे आ अपने महिला आरक्षण बिल्कों पीछे रखना दरूरी समझा है जोती जी दो सो बासट थे आपके पास संख्या थी आप पास करा सकते थे क्या यहीं मजबूरी थी सायोगियों की मजबूरी थी इस वज़े से तब पास नहीं करा पाई इच्छा तो थी आपकी मैंने मैं जो बात अब बिट गई है मैं आप उस पर बात करना चाहती है मैं इस देश को जब आप खुदी बोल रही है कि नरिंद मोदी जीस को आगे ले जाकि इस पालेमेंट से दुसरे नए नए पालेमेन में जा रहे हैं तो बात करें न сос 1968 कि क्या नहीं कर पाये थे मैं तो यह नह पार्टी और कार्करता महलाएं जहां वह दिर्ज संक्लब है इसको लाएंगे तो उनको राजसबह में पास कराने का काम किया था उन्होंने दिखाया था अपना इनिटेंशन दिखाया था उस इंटेंशन में गांग्रेस में तो कोई दाग नहीं उठा सकता, ना आप उठा सकती हैं, ना भारतिनता पार्टी के लोग उसाखते हैं, मैं केवल और केवल स्रीमती सोनिया गांदी जी के दिर संकल्प की बात कर रहा हूं और उनके इनिसेटिव की बात कर रहा हूं स्वागत कर रहे ना खुले दिल से आज तो कोई विरोध नहीं है अब इस बिल का अगर आता है देखे अगर ये बिल पास होता है महिला होने के नाते में जितनी राजनितिक दल हैं सबको मैं धन्यवाद दूंगी मुलाइम सिंग जी ने पहली बार इस बिल पे बात किया था और जब ये राजसभा में पास हो गया था लोगसभा में कई अर्चने आई थी आज भी लोगों के मन में कुछ संशे है एक बार जब ये बिल पास हो जाए दूसरी चीज एक और देखें आप मैं ये जानना चाहती हूं सर्फ हम महिलाएं एकुल हैं तो हमें सिर्फ 33% 33% क् पूरे उससे हैं और भाजपा जो है उसका दाई तो बनता है कि महिलाओं को पूरा नयाय दें मोदी जी कहते हैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ महिलाओं को इतना समान देते हैं तो 50% का समर्थन करें गहीं तो इतिहास की बात कर रही है आजपा जो है पूरे बहुमत में बैठी हुई है यहाँ तब तो इल्जाम आप पर और आपके जिसे और तमाम दलों पर लग रहा है जो सयोगी थे कि आप लोग की वज़े से तब नहीं आ पाया था क्योंकि उस वक्त लोगसभा में पूरी बहुमत में नहीं थी सरकार और इसको पास करने के लिए राजसभा में तो पास हो गया थे लेकिन इसको पास करने के लिए 27 साल हमें लग गए